जय हिंद साथियों। साथियों, इस वीडियो में आप जानेंगे खेती के बंटवारे की संपूर्ण प्रक्रिया, खेत यानी कि जो कृषि भूमि है उसका बंटवारे की संपूर्ण प्रक्रिया। यदि आप एक किसान हैं या आपके पास कोई ज़मीन है, आप सोचते हो कि मैं अपने जीते जी रहते आप बंटवारा करवा जाऊँ, सरकारी बंटवारा, जिससे आपके बच्चों को या मान लीजिए आपके परिवार में या सह खातेदारों से कभी कोई दिक्कत ना हो। किसी भी कारण से यदि आप खेती का बंटवारा करवाना चाहते हैं तो सरकारी बंटवारा यानी कि कोर्ट द्वारा बंटवारे की संपूर्ण प्रक्रिया, क्योंकि कोर्ट द्वारा जो बंटवारा आप एक बार करा लेंगे तो सारी ज़िंदगी वो मान्य रहता है। तो वही बंटवारे के बारे में हम इस वीडियो में विस्तार से आपको पॉइंट टू पॉइंट जानकारी देंगे, जो कि एक विशेष जो वरिष्ठ एडवोकेट भी नहीं दे सकते। साथियों, इससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, यदि आप कोई भी लीगल एडवाइस लेना चाहते हैं या आप उत्तर प्रदेश में ज़मीन खरीद रहे हैं, कोई डॉक्यूमेंट्स चेक करवाना चाह रहे हैं, कोई डबल रजिस्ट्री तो नहीं, कोई फ्रॉड केस या कोई लफड़ा तो नहीं, तो ये भी चेक करवा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारा कॉन्टैक्ट नंबर आपको मिल जाएगा। साथियों, फर्स्ट पॉइंट आती है कि खेती के बंटवारा की प्रक्रिया क्या है। तो देखिए, कई बार लोग अपनी खेती का बंटवारा करते हैं, कई रीजनों से करते हैं। मान लीजिए परिवार बढ़ गया, अब मान लीजिए एक ही खेत है तो बंटवारा चाहेंगे, अंश निर्धारित हो, कुरा हो, ठीक है। और कई लोगों के साथ क्या होता है, मान लीजिए कोई रोड के पास आपकी ज़मीन है, ठीक है, रोड के पास, अब एक नंबर है, आप उसमें सह खातेदारक हैं, लेकिन रोड साइड आपके चाचा ताऊ या कोई सह खातेदारक कब्जा किए ज़बरदस्ती, ठीक है, तो वहाँ पे बंटवारा करवाना जरूरी है, क्योंकि बंटवारा हो गया तो आपको उसमें से जितना आपका शेयर है फ्रंट रोड पे मिलेगा, ठीक है। तो वो सारी प्रक्रियाओं के बारे में आप जब सोचते हैं तो आपको बंटवारा की आवश्यकता पड़ती है और इसीलिए बंटवारा करवाया जाना चाहिए, ठीक है। अब सवाल आता है साथियों कि बंटवारा जो होता है यूपीआरसी, देखिए उत्तर प्रदेश से आप हैं तो बंटवारा दो चरणों में होता है। जब आप खेती का बंटवारा करेंगे तो दो चरणों में होगा। मैं डॉक्यूमेंट्स के बारे में भी आपको बता दूंगा। पहला धारा 116 की प्रक्रिया होगी, ठीक है। पहला 100 धारा का 116 धारा का जो है यूपीआरसी 116, उसमें आपको केस करना पड़ेगा वकील के द्वारा, ठीक है। अब, अब आप कहेंगे सर 116 क्या है, तो देखिए 116 जो है वो करती है अंश निर्धारित। देखिए जब अंश निर्धारित हो जाएगा कि किस, किस व्यक्ति का ए का कितना है, बी का यहाँ पे कितना है, सी ने कितना खरीदा था कितना है, डी का कितना, यानी कि जो भी सह खातेदारक है उनका अंश निर्धारित होगा। मान लीजिए आप चोरी भी करते हैं चार लोग या पांच लोग मिलके, तो उसमें भी भाई आप अंश निर्धारित तो करेंगे कि भाई जो बॉस है उसे बीस परसेंट पचास परसेंट मिलेगा, जो और जो है उन्हें दस दस परसेंट मिलेगा। पहले अंश निर्धारित तो करोगे बातचीत करके, जब आप अंश निर्धारित कर लोगे भाई आपका बीस परसेंट तीस परसेंट, तब आप फिजिकली रूप से आप बांटेंगे जो चीज़ है। इसी प्रकार से साथियों कृषि भूमि में आप समझ लीजिए कि जैसे मान लीजिए आपका कोई गाटा संख्या छिहत्तर है, ठीक है, मान लीजिए दस बीघा का है, तो किसी ने वो रजिस्ट्री से लिया होगा एक बीघा, किसी का पैतृक हो रहा होगा ढाई बीघा, ठीक है, तो सबका पहले अंश डिक्लेरेशन होगा, कि फलाने सिंह का इतना अंश डिक्लेरेशन है, फलाने का इतना अंश घोषित किया जाता है, फलाने का इतना, अपने अपने साक्ष्य दोगे भाई हमारा इतना हमारा इतना। अब अगर मान लीजिए किसी का अंश ज़्यादा हो गया, कम हो गया, तो उस पर आपत्ति का अवसर दिया जाएगा। तो सबसे पहले साथियों धारा 116 में आपको एसडीएम के यहाँ पे केस करना होता है, ठीक है, धारा 116 में। अब सवाल आता है कि 116 के लिए डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए, तो 116 के लिए डॉक्यूमेंट्स चाहिए खतौनी आपकी, ओनली केवल खतौनी चाहिए बस, और खतौनी के आधार पे आप एडवोकेट के थ्रू आप जो है दावा कर सकते हैं धारा 116 का। अब साथियों अंश निर्धारित हो गए, मान लीजिए आपका भी है, मान लीजिए आप पाँच लोग थे, उदाहरण मैं आपको बता रहा हूँ। अब आपने रजिस्ट्री से खरीदा था मान लीजिए दो बीघा ज़मीन दस में से, या मान लीजिए पैतृक आपकी दो बीघा थी, तो अंश निर्धारित होगा कि फलाने गांव की गाटा संख्या छिहत्तर में ए का दो बीघा, बी का तीन बीघा, या मान लीजिए जो भी है भाई का सबका दो दो बीघा अंश निर्धारित किया जाता है और बाकायदा डिक्री जारी होगी, एक आदेश जारी होगा, ठीक है, परवाना जारी होगा, और जो है आपका जो बंटवारा जो है अंश निर्धारित वाला जो प्रोसेस है वो आपका हो जाएगा। अब देखिए केवल आपका अंश निर्धारित हुआ है अभी, लेकिन अभी आपका फिजिकली रूप से बंटवारा नहीं हुआ। अब आप कहेंगे फिजिकली रूप से क्या, तो देखिए खेत जो है वो दस बीघा का है, लेकिन अभी उसमें ये निर्धारित नहीं हुआ कि आप किस साइड रहोगे, बी किस साइड रहेगा, फ्रंट पे कौन रहेगा, पीछे कौन रहेगा, ये डिसाइड नहीं हुआ। यानी कि साथियों तुरप नहीं डली, जिसे बोलते हैं तुरप, या कुरहा नहीं बना, या मान लीजिए अभी आपकी तरमीम नहीं पड़ी, डिसाइड नहीं हुआ कौन किस साइड है। आप सवाल सरल भाषा में समझ लीजिए कि अंश निर्धारित हो जाने से पूरा बंटवारा नहीं होता है, केवल बता दिया गया कि आपका ज़मीन में इतना शेयर, आपका इतना शेयर, आपका इतना, आपका इतना, लेकिन फिजिकली रूप से कौन कहाँ रहेगा, क्योंकि दस बीघा के भाई जब पाँच लोग हैं तो पाँच टुकड़े भी होने चाहिए, तो वो पाँच टुकड़े नहीं हुए नक्शे में, ठीक है। तो उसके लिए जब आप कुरहा अपना अलग बनवाएंगे, और जब तक आप कुरहा अलग नहीं बनवा लेते हो तब तक बंटवारा अधूरा रहता है, आपके बच्चे वाली जो भी है आने वाली पीढ़ी परेशान हो सकती है, ठीक है, फिर से कराना पड़ेगा। तो उसके बाद जब डिक्री जारी हो जाएगी तब आप फिर से एडवोकेट के द्वारा धारा 117 की कार्रवाई करेंगे, 117 जिसमें न्यायालय का कर्तव्य होता है कि वह उसका कुरहा घोषित करे, ठीक है। तो 117 में आपने दावा कर दिया। अब 117 क्या कहता है साथियों कि यदि कोई ऐसी भूमि है, कीमती भूमि, ठीक है, मान लीजिए कोई रोड से सटा गाटा है, तो सब चाहेंगे हमें पूरा फ्रंट पे मिल जाए, तो सबको नहीं मिले, एक को नहीं मिलेगा पूरा फ्रंट पे। नियमावली 109 ये कहती है कि जो भी उसमें सह खातेदारक हैं, ठीक है, उन सबको आनुपातिक रूप से बराबर बराबर मिलेगा। जैसे मान लीजिए रोड पे आपका 100 फीट फ्रंट है, और भाई रोड की ज़मीन सब लेना चाहते हैं। तो यदि मान लीजिए आपका 20 परसेंट हिस्सा है उसमें, तो आपको 20 परसेंट के हिसाब से ही जो कि जो 100 का 20 परसेंट बीस फुट जो है वो फ्रंट रोड पे मिलेगा। इस प्रकार से कुरा तैयार किया जाएगा कि सभी खात सह खातेदारों को बराबर कीमती भूमि मिल सके, तभी तो न्याय होगा। ठीक है, तो ये तो हो गई 116 और 117 की प्रक्रिया के बारे में। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई लीगल एडवाइस है, तो वो भी आप ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप फीस पे करके सलाह ले सकते हैं। ठीक है, अब साथियों मैंने यहाँ पे आपको 117, एक सौ, एक सौ सोलह, एक सौ सत्रह के बारे में बता दिया, सेकंड पॉइंट अंश निर्धारित के बारे में बता दिया, थर्ड पॉइंट कुरा बनवाने के बारे में बता दिया। प्रोसेस काफ़ी लंबे लंबे होते हैं, कई बातें छूट गई होंगी तो वो भी आप पूछ सकते हो, ठीक है, या कमेंट कर सकते हो। अब साथियों आता है कि मिंजुमला खेत नंबर का बंटवारे की प्रक्रिया क्या है। अब आप कहेंगे ये मिंजुमला का नंबर क्या होता है, तो देखिए साथियों, अभी मैंने बताया था कि जैसे मान लीजिए 116 की कार्रवाई कर दी आपने, अंश निर्धारित हो गया, लेकिन कुरा नहीं आपने किया, तो इसे ही मिंजुमला नंबर कहते हैं। ठीक है, कि ए का मिंजुमला नंबर ये मिंजु-, मिंजुमला नंबर का वह मतलब है, देखिए सामान्य भाषा में समझ लीजिए, मिंजुमला गाटा वह गाटा है जिसका अंश तो निर्धारित हो गया लेकिन फिजिकली रूप से बंटवारा नहीं हुआ है। ठीक है, ज़मीनी तौर पे बंटवारा नहीं हुआ, केवल अंश निर्धारित हो गया कि फलाने का इतना है और फलाने का इतना है, फलाने का तीन बीघा, फलाने का दो बीघा, केवल वही निर्धारित हुआ है, लेकिन किसी का फिजिकली रूप से बंटवारा नहीं हुआ है। ठीक है, तो मिंजुमला गाटे जो है, मिंजुमला खेत नंबर जो है, मान लीजिए छिहत्तर में छिहत्तर, जैसे आप डिस्प्ले भी देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है में, ठीक है, तो एक एक खेत में मान लीजिए छिहत्तर गाटा है तो उसमें दस दस मिंजुमला नंबर हो सकते हैं, बीस बीस मिंजुमला नंबर हो सकते हैं। ठीक है, तो उसके बंटवारे की प्रक्रिया जो है साथियों वो दी गई है यूपीआरसी सेक्शन थर्टी के बारे में। ठीक है, और रूल नंबर ट्वेंटी सेवन प्रावधान करता है कि जो भी मिंजुमला खातेदार हैं तो प्रत्येक खातेदारों को उन्हें भी रोड पे ही मिलेगा, समान आनुपातिक रूप से ही मिलेगा। ठीक है, मिंजुमला खेत नंबर के बंटवारे की प्रक्रिया जो है वो दी गई है धारा तीस में। अब इसका बंटवारा जो होता है वो होता है साथियों धारा तीस के अनुसार, उसमें भी बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है, आपका 116 की कार्रवाई करने की जरूरत नहीं, फिर डायरेक्ट एक सौ सत्रह की कार्रवाई करिए आप। ठीक है, और जब भी आप मिंजुमला खेत नंबर का बंटवारा करवाएंगे तो बेफिक्र रहिए, आपको रूल नंबर सत्ताईस में ये प्रावधान किया गया है कि यदि आपका बहुत बड़ा नंबर है, मिंजुमला नंबर है, मान लीजिए वो रोड से सटा है, तो साथियों आप ऐसा कर सकते हैं कि आप जो है आनुपातिक रूप से जो है उसमें हिस्सा ले सकते हैं। जैसे मिंजुमला नंबर है, दस लोग हैं आप, दो सौ फ्रंट है उसमें, ठीक है, आप पीछे पड़े हैं अभी, तो आप कार्रवाई करिए। ठीक है, रूल नंबर सत्ता, रूल नंबर धारा तीस में आप कोर्ट जाइए, ठीक है, एसडीएम कोर्ट, और वहाँ पे आप अपना जो भी है दावा तैयार करें और वहाँ पे अपनी मांग करें कि भाई नियमावली जो रूल नंबर सत्ताईस है उसके थ्रू जो है आनुपातिक रूप से हमारा कुरा जो है वो रोड पे बनाया जाए और आपका कुरा रोड पे बनाया जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं।